हेलो जी, नमस्कार एवरीवन, कैसे हैं सारे बच्चे? सो गमन एवं संचलन, locomotion and movement, मानव कार्यकी का आपला, आपका अगला अध्याय। बहुत ज़्यादा क्वेश्चन बेटा यहाँ से आपके NEET में नहीं आए हुए हैं, ठीक है। अगर हम बात करें पिछले आ, 2013 से लेकर के 2022 तक, यानी आपके 9 साल, और 9 साल में बेटा, सॉरी 10 साल, 10 साल में बेटा इस चैप्टर से आपके केवल 14 क्वेश्चंस आए हैं, ठीक है। तो हम मिनिमम जो बोलते हैं ना, एक क्वेश्चन आपके हर अध्याय से आना, तो वो तो बेटा यहाँ से आएगा ही आएगा। अब इस अध्याय में बेटा दो भाग हैं, एक है आपका पेशी तंत्र, दूसरा आपका कंकाल तंत्र, ठीक है। ज्यादातर क्वेश्चंस आपके कंकाल तंत्र से आए, पेशी तंत्र से कम आए हैं, ठीक है। लेकिन आपको जब आप चैप्टर पढ़ेंगे तो बेटा उसमें आपको दोनों पढ़ना है, दोनों को बराबर तवज्जो देनी है। चलिए शुरू करते बेटा पहले क्वेश्चन से। तो पहला क्वेश्चन है यहाँ पर आपका, निम्न में से कौन सा एक वर्णन है जो सामान्य मानव कंकाल के एक विशेष भाग का सही वर्णन कर रहा है, ठीक है। आपको सही कथन का मतलब चयन करना है, ठीक है। प्रथम कशेरुक एक ऐसा एक्सिस है, एक्चुअल में ये एक्सिस है जो ऑक्सीपिटल कॉन्डाइल से संधि बनाता है। तो बेटा हमारे पास 26 कशेरुकी हैं, जिसमें प्रथम कशेरुक जो है वो आपका एटलस है, एक्सिस आपका दूसरा कशेरुक है, ठीक है। तो ये बेटा आपका गलत हो गया, क्योंकि प्रथम कशेरुक जो है बेटा वो आपका एटलस है, ठीक है। अगला, नौवीं तथा दसवीं जोड़ी की पसलियां मुक्त पसलियां कहलाती हैं। नहीं बेटा, ग्यारहवीं और बारहवीं जो होती हैं, ग्यारहवीं और बारहवीं जो पसलियां हैं बेटा, ये आपकी मुक्त पसलियां कहलाती हैं। क्यों मुक्त कहलाती हैं? क्योंकि बेटा पीछे की तरफ यानी कि आपके शरीर के पृष्ठ भाग में ये आपकी ग्यारहवीं और बारहवीं वक्षीय कशेरुकी से जुड़ी होती है, जबकि अग्रभाग में बेटा ना तो ये स्टर्नम से जुड़ी होती है यानी कि उरोस्थि से, ना ही ये किसी दूसरी पसली से किसी उपास्थि की मदद से जुड़ी होती है, इसलिए हम इसको प्लावी या फ्लोटिंग रिब्स कहते हैं, ठीक है, प्लावी पसलियां। नौवीं दसवीं, आठ नौ दस, आठवीं नौवीं और दसवीं, ये सब बेटा आपकी कूट पसलियां हैं, इनको हम फॉल्स रिब्स कहते हैं। कूट पसलियां क्यों कहते हैं बेटा? क्योंकि पृष्ठ भाग में तो ये जुड़ी होती हैं आपके आठ नौ दस वक्षीय कशेरुकी से, जबकि अग्रभाग में बेटा ये आपकी सातवीं जो पसली होती है उससे उरोस्थि की मदद से जुड़ी होती है, ठीक है। चलिए, तो ये भी आपका गलत हो गया। ग्लिनॉइड कैविटी एक गर्त है जिसमें जंघा अस्थि आकर जुड़ती है। नहीं बेटा, ग्लिनॉइड कैविटी में आपका ह्यूमरस आकर के जुड़ता है। ग्लिनॉइड कैविटी आपके स्कैपुला से बनती है और इसके अंदर आपका ह्यूमरस जुड़ता है, ठीक है। जंघा अस्थि आपकी एसिटाबुलम कैविटी में जुड़ती है, ठीक है। कपाल की पेराइटल हड्डी तथा टेम्पोरल हड्डी एक तंतु की संधि द्वारा जुड़ी होती है, बिल्कुल सही बात है।
आपके कपाल में जितनी भी अस्थियां हैं ये सारी आपस में तंतु की संधि या हम इसको बोलेंगे फाइब्रस जॉइंट से जुड़ी होती हैं, जिनको हम सूचर्स कहते हैं। और इन्हीं जोड़ों की वजह से बेटा इनमें गति आ, आ, क्या बोलेंगे अनुपस्थित होती है, ठीक है, क्योंकि फाइब्रस जॉइंट उसको बिल्कुल भी गति प्रोवाइड नहीं करती है, इसलिए आपकी ये जो बोन्स है ये सारी फिक्स्ड है, है ना, इमूवेबल टाइप्स ऑफ जॉइंट है, ये गति नहीं करती हैं। तो आपका सही उत्तर हो जाएगा बेटा इसमें चार। आगे बढ़ते हैं। मानवीय कंकाल भागों को के निम्नलिखित जोड़ों में तीन जोड़े उनकी अपनी अपनी कंकाली श्रेणी से सही मिलाए गए हैं, जबकि एक जोड़ा सही नहीं मिलाया गया है ना। आपको उस बेमेल जोड़े की पहचान करनी है। तो मैलियस, इनकस और स्टेपीज, ये बेटा आपकी कर्ण अस्थियां हैं, बिल्कुल सही है, ठीक है। स्टर्नम और पसलियां, ये आपके अक्षीय यानी कि जो आपके शरीर के सेंटर में है, अक्षीय कंकाल में आती हैं। स्टर्नम उरोस्थि होगी, पसलियां उससे जुड़ी होगी आपकी बारह जोड़ी। क्लेविकल और ग्लिनॉइड कैविटी अंशुलूखन श्रोणी मेखला बनाती है, नहीं बेटा ये आपकी अंश मेखला बनाती है। क्या बनाती हैं आपकी अंश मेखला। श्रोणी मेखला तो आपके हिप जॉइंट होता है, ठीक है, और हिप जॉइंट जो होता है वहां पे आपका इलियम इस्चियम प्यूबिस, ये सब मिलकर के कॉक्सल अस्थि का निर्माण करती है जो कि श्रोणी मेखला बनाती है, ठीक है। आगे ह्यूमरस और अल्ना अनुबंधीय कंकाल, इसको बेटा हम अक्षीय और आ, उपांगीय कंकाल भी बोलते हैं या अपेंडिकुलर स्केलेटन, जिसमें आपके अग्रपाद और पश्चपाद यानी कि आपके हाथ और पैर की अस्थियां आती हैं, अपेंडिकुलर स्केलेटन। डन। तो आपका गलत कौन सा है इसमें बेटा? गलत है आपका तीसरा। चलिए आगे बढ़ते हैं। पेशी अथवा कंकाल तंत्रों से संबंधित एक विशिष्ट प्रकार के संबंध में सही कथन को चुनिए। विकार, आपको इनसे संबंधित जो भी रोग है उसमें आपको सही कथन चुनना है। माइस्थीनिया ग्रेविस स्वप्रतिरक्षा विकार है, नहीं बेटा माइस्थीनिया ग्रेविस स्वप्रतिरक्षा विकार नहीं है। इसमें आपके ये आपका पेशी दुष्पोषण मस्कुलर डिस्ट्रॉफी आपका ऑटोइम्यून डिसऑर्डर है, तो ये आपका गलत हो गया, ठीक है। गाउट में कैल्शियम के सामान्य से अधिक जमाव के कारण संधियों का शोथ, नो बेटा गाउट में कैल्शियम का जमाव नहीं होता, यूरिक अम्ल का जमाव होता है। किसका जमाव होता है? यूरिक अम्ल का, यूरिक एसिड का, ठीक है। पेशी दुष्पोषण बढ़ती जाती आयु के साथ पेशियों का छोटा होता जाना, बिल्कुल नहीं बेटा, ये एक स्वप्रतिरक्षा विकार है। अस्थि सुषिरता, जिसको कि बेटा हम ऑस्टियोपोरोसिस भी बोलते हैं, ऑस्टियोपोरोसिस पोरोसिस, ऑस्टियो मतलब अस्थि और पोरो मतलब पोरो मतलब अंदर से पोर, पोरस हो जाना, अंदर से खोखला हो जाना, ठीक है। और ऑस्टियोपोरोसिस बढ़ती जाती आयु के साथ अस्थि संहति में गिरावट तथा अस्थि भंगों की प्रबल संभावनाएं, ठीक है। अधिकतम बेटा ये महिलाओं में देखा जाता है मीनोपॉज के बाद, ठीक है। जब महिलाओं में आर्तव चक्र आना बंद हो जाता है 45 से 50 साल के बाद, तब बेटा क्योंकि उनमें एस्ट्रोजन का स्तर कम हो जाता है, जिसकी वजह से बेटा उनकी जो अस्थियां होती हैं वो अंदर से काफी खोखली हो जाती हैं। अस्थि का कैल्शियम निकल करके कहाँ आ जाता है, आपके रक्त में आ जाता है, ठीक है। उसकी वजह से ऑस्टियोपोरोसिस होता है। एस्ट्रोजन का निम्न स्तर होना बेटा इसका प्रमुख कारण है और ये महिलाओं में मीनोपॉज के बाद अधिकतम देखा गया है, ठीक है। तो अस्थि सुषिरता, क्योंकि बेटा अंदर से अस्थियां खोखली हो जाती हैं, आपको सही चुनना था ना, क्योंकि अंदर से अस्थियां खोखली हो जाती हैं बेटा तो उनकी फ्रैक्चर होने की संभावनाएं जो है वो बढ़ जाती हैं, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है बेटा आपका, मनुष्यों में चलन के संदर्भ में सही कथन का चयन करिए, ठीक है। समीपवर्ती कशेरुकों के बीच की संधि तंतुक संधि होती है, बिल्कुल नहीं बेटा। जो आपकी कशेरुक दंड है उसमें 26 कशेरुकियों के बीच की जो बेटा संधि है वो उपास्थि में संधि है। कैसी संधि है? कार्टिलेजिनस उपास्थि में संधि होती है ये बेटा, तंतुक संधि नहीं होती है। और उपास्थि में संधि बेटा कुछ मात्रा में आपको गति आ, करने की आ, करने में सहायता करती है, ठीक है। तंतुक संधि तो आपकी गति को बिल्कुल रोक देती है, तो आपके यहाँ पे कपाल में जितनी अस्थियां उनके बीच में बेटा आपकी फाइब्रस ज्वाइंट यानी कि तंतुक संधियां हैं, जबकि आपकी कशेरुक दंड की कशेरुकियों के बीच में बेटा उपास्थि में संधियां हैं, जहाँ पे उपास्थि होती है जिसकी वजह से वहां पर गति होती है, बहुत ज्यादा नहीं, और ना ही वहां पे गति बिल्कुल अनुपस्थित है, कम मात्रा में गति वो अलाउ करते हैं, ठीक है। प्रोजेस्ट्रॉन के कम स्तर के कारण वृद्धि वृद्ध व्यक्तियों में ऑस्टियोपोरोसिस यानी कि अस्थि सुषिरता हो जाती नहीं बेटा, प्रोजेस्ट्रॉन के कम स्तर के कारण नहीं होती है, एस्ट्रोजन के कम स्तर के कारण होती है, ठीक है। तो ये भी आपका गलत हो गया। आगे, यूरिक अम्ल के क्रिस्टलों के जोड़ पर एकत्रित हो जाने पर वो सूज जाते हैं, बिल्कुल सही बात है। और इसी शोथ को बेटा हम गाउट बोल देते हैं, ठीक है, इसको हम क्या बोल देते हैं, गाउट। आगे, कशेरुक दंड में 10 वक्षीय कशेरुक होते हैं, नहीं बेटा, कशेरुक दंड में 12 वक्षीय कशेरुक होते हैं, 7 ग्रीवा होते हैं जिनको हम सर्वाइकल बोलते हैं, 12 थोरेसिक हो गए, 5 लंबर, एक सैक्रल होता है जो कि 5 के मतलब फ्यूज होने से बनता है। वहीं बेटा एक कॉक्सीजियल जिसको जिसको कि हम पुच्छी अस्थि बोलते हैं वो होती है जो कि 4 के फ्यूज होने से बनती है। ये बेटा फॉर्मूला होता है किसमें, वयस्क में, ये वयस्क में कशेरुक दंड का फॉर्मूला होता है। वहीं बेटा बच्चों में अगर हम बात करें बच्चों में C seven, T twelve, L five, S five और कॉक्सीजियल फोर। तो बच्चों में बेटा कितनी होती है ये? बारह सात उन्नीस पाँच और पाँच उनतीस और चार तैंतीस, ठीक है। बच्चों में ये होती है तैंतीस, जबकि वयस्क में ये होती हैं छब्बीस, जिसमें सैक्रल और कॉक्सीजियल, सैक्रल पाँच के आपस में फ्यूज हो जाने से एक बन जाती है और कॉक्सीजियल चार के आपस में फ्यूज हो जाने से एक बन जाती है। तो इसका उत्तर हो जाएगा बेटा आपका तीन, सही कथन है ना। चलिए अगला देखते हैं, मानव के कंकाल तंत्र में जोड़ के प्रकार और उसके उदाहरण का के सही मेल का चयन कीजिए। सही मेल का चयन करना है, ठीक है। उपास्थि युक्त जोड़ फ्रंटल और पेराइटल के बीच में नहीं बेटा, फ्रंटल और पेराइटल के बीच में आपको क्या मिलेगा? आपको तंतु में जोड़ मिलेगा, है ना। यस। नेक्स्ट, धुराग्र जोड़ तीसरे और चौथे ग्रीवा कशेरु की कशेरुकल्पों के बीच नहीं बेटा, पाइवट जॉइंट आपको देखने को मिलता है गर्दन में, ठीक है, तो ये भी गलत हो गया। कब्जा संधि ह्यूमरस और अंशमेखला के बीच नहीं बेटा, ह्यूमरस और अंशमेखला के बीच आपको कंदुक खलिका यानी कि बॉल एंड सॉकेट जॉइंट देखने को मिलता है। कब्जा संधि आपको यहाँ कोहनी में देखने को मिलेगी, आपको उंगलियों के बीच में देखने को मिलेगी, आपको घुटने में देखने को मिलेगी, ठीक है, जो कि एक ही दिशा में गति को अलाउ करते हैं, ठीक है। विसर्पी संधि आपको कार्पल्स के बीच में देखने को मिलेगी, बिल्कुल सही बात है। ये जो आपकी कलाई में कार्पल्स हैं इसमें देखो विसर्पी संधि है, जिसकी वजह से आसान, आसानी से आपकी कलाई घूम सकती है। इसका उत्तर हो जाएगा चार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्लिनॉइड कैविटी जोड़ती है। तो पहले मैंने आपको बताया बेटा, ये आपका स्कैपुला है, ठीक है, पीछे की तरफ, आगे की तरफ आपकी क्लेविकल है जिसको हम कॉलर सी बोलते हैं, ठीक है। स्कैपुला से एक उभार निकल के आता है जिसको हम बोलते हैं एक्रोमियन प्रवर्ध या एक्रोमियन प्रोसेस। ये एक्रोमियन प्रोसेस आपके स्कैपुला को क्लेविकल से जोड़ता है, आपकी कॉलर अस्थि को आपके स्कैपुला से कौन जोड़ता है, या आपकी क्लेविकल, आपकी कॉलर अस्थि स्कैपुला के किस भाग से जुड़ी होती है, एक्रोमियन प्रवर्ध से, ठीक है। उसी एक्रोमियन प्रवर्ध के नीचे एक गुहा जैसी होती है जिसको हम ग्लेनॉइड गुहा कहते हैं, ठीक है। ये ग्लेनॉइड गुहा से बेटा जुड़ती है आपकी ये ह्यूमरस, ठीक है, और ये कंदुक कलिका खलिका संधि का निर्माण करती है। तो ग्लेनॉइड कैविटी जोड़ती है स्कैपुला और एक्रोमियन को नहीं, क्लेविकल और स्कैपुला को नहीं, ह्यूमरस और स्कैपुला को बिल्कुल सही है, क्लेविकल और अंसकूट को। तो इसका उत्तर हो जाएगा बेटा आपका तीन, ठीक है। और ये अंश मेखला बनाती है, सॉरी अंश गुहा है ना, वो तो ऊपर लिखा ही हुआ है, अंश मेखला में तो आपकी क्लेविकल और स्कैपुला आती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, निम्न में से कौन सा कंकाल तंत्र का कार्य नहीं है? तो कंकाल तंत्र में बेटा क्या क्या आ जाता है आपका? कंकाल तंत्र में आ जाती है आपकी अस्थियां, और यहाँ आ जाती बेटा आपकी उपास्थि। तो इनमें से कौन सा कंकाल तंत्र का कार्य नहीं है, मतलब कौन सा आपकी अस्थि और उपास्थि का काम नहीं है बेटा? तो अस्थि और उपास्थि का काम चार चीजें यहाँ पर मेंशन है। पहला हो गया आपका संचलन, तो ये बेटा आपको गमन में मदद करती है, सही बात है। रक्ताणुओं का उत्पादन, तो बेटा आपकी जो लंबी अस्थियां हैं शरीर की, इनके बीच में गुहा होती है, यहाँ पे बेटा रेड बोन मैरो हो गई, बीच में आपकी येलो बोन मैरो हो गई, जिसमें कि बेटा ये आरबीएम होती है, red bone marrow, yellow bone marrow. तो यहाँ पर बेटा आपका रक्त कणिकाएं बनती हैं, ठीक है। खनिजों का भंडारण, तो बेटा आपकी अस्थियों में कैल्शियम, मैग्नीशियम, फास्फोरस, इनका बेटा क्या होता है, भंडारण होता है, इनका संग्रहण होता है। जरूरत पड़ने पर कैल्शियम, मैग्नीशियम, फास्फोरस, स्पेशली बेटा आपका कैल्शियम और फास्फोरस जरूरत पड़ने पर आपकी अस्थि से रक्त में ले जाया जाता है, ठीक है। देह ऊष्मा का उत्पादन, बेटा बॉडी हीट बनाने में आपके कंकाल का कोई भी रोल नहीं होता है, तो ये आपके कंकाल तंत्र का कार्य नहीं है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। निम्न में से कौन सी संधि किस प्रकार की गति को किसी प्रकार की गति को अनुमति नहीं देती है? तो कंदुक खलिका संधि एक प्रकार की साइनोवियल संधि है, ठीक है, और ये फ्री movement है, चारों दिशाओं में ये movement करेगा, ठीक है। रेशेदार संधि, जिसको बेटा हम तंतुमय संधि कहते हैं, क्या कहते हैं इसको हम? तंतुमय संधि। तंतुमय संधि बेटा जैसा हमने देखा ये आपकी कपाली अस्थियों के बीच में उपस्थित होती है और इनको हम सूचर्स बोलते हैं, ठीक है। और ये किसी भी प्रकार के movement को अलाउ नहीं करती है, किसी भी प्रकार की गति को अनुमति नहीं देती है, ठीक है। उपास्थल संधि थोड़ी गति की अनुमति देंगी आपकी कशेरुक दंड में। साइनोवियल संधि, साइनोवियल संधि के ही बेटा प्रकार हैं आपकी कंदुक खलिका, आपकी हिंज जॉइंट हो गया, आपका पाइवट हो गया, ग्लाइडिंग हो गया, सैडल हो गया, ये सारे आपके साइनोवियल के प्रकार हैं जो कि अच्छी खासी गति की अनुमति देते हैं, ठीक है। तो आपका तंतुमय संधि ऐसा है जो कि किसी प्रकार की गति की अनुमति नहीं देती है। आगे अस्थि सुषिरता जो कि कंकाल का एक अणु संबंधी रोग है, किसके कारण हो सकता है? तो बेटा अस्थि सुषिरता अभी हमने बताया था जी, ये वृद्धावस्था में जैसे जैसे महिलाओं में बढ़ती उम्र के साथ एस्ट्रोजन के स्तर में कमी आने के कारण होता है, जिसकी वजह से बेटा अस्थियां जो है अंदर से वो खोखली हो जाती हैं और उनके फ्रैक्चर होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। यस, ये रिपीटेड क्वेश्चंस हैं, बार बार पूछे गए हैं, तो प्लीज अच्छे से सुन लेना। ये प्रतिरक्षा विकार हैं जो तंत्रिका पेशी जंक्शन पर प्रभाव डालता है, जिसके कारण थकान होती है, नहीं। कैल्शियम और सोडियम आयन की उच्च सांद्रता के कारण नहीं। एस्ट्रोजन के स्तर में कमी के कारण, यूरिक अम्ल का एकत्रीकरण जिसके कारण जोड़ सूज जाते हैं। तो इसका उत्तर हो जाएगा बेटा आपका तीन। नेक्स्ट, मानव की पसलियों में डैश युग्म बारह पेयर्स होते हैं बेटा हमारे पास। पसलियां कितनी होती हैं? बारह पेयर्स। उनमें से सात युग्म वास्तविक, मतलब सेवन पेयर्स ऐसे हैं जो कि वास्तविक हैं। चलिए इसके लिए मैं आपको बेटा यहीं पर एक बता देती हूँ, जो हमारी पसलियां हैं बारह जोड़ी पसलियां हैं, इन बारह जोड़ी पसलियों में से आपकी सात जोड़ी वास्तविक पसलियां हो गई, आपकी तीन जोड़ी कूट पसलियां हो गई और आपकी दो जोड़ी प्लावी पसलियां हो गई, ठीक है, जिनको हम फ्लोटिंग रिब्स बोलते हैं। ये हो गई आपकी floating ribs, false ribs, true ribs. अब जो ट्रू रिब्स होती है उनको ट्रू रिब्स क्यों बोलते हैं बेटा, वो भी सुन लो, क्योंकि पृष्ठ भाग में ये एक से लेकर के सात वक्षीय कशेरुकी से जुड़ी होती हैं, जबकि अधर भाग में ये आपकी उरोस्थि यानी कि स्टर्नम से जुड़ी होती हैं, ठीक है। कूट पसलियाँ पृष्ठ भाग में बेटा ये आपके आठ से लेकर के नौ वक्षीय कशेरुकी से जुड़ी होती हैं, आठ से लेकर के दस, सॉरी आठ से लेकर के दस वक्षीय कशेरुकी से जुड़ी होती हैं और अधर भाग में बेटा ये सातवीं पसली से जुड़ी होती हैं उपास्थि की मदद से, जबकि प्लावी पसलियां बेटा ये पृष्ठ भाग में ग्यारहवीं और बारहवीं वक्षीय कशेरुकी से जुड़ी होती हैं और अधर भाग में ये किसी से नहीं जुड़ी होती हैं, अधर भाग में ये किसी से नहीं जुड़ी होती हैं। इसीलिए बेटा हम इनको वर्टिब्रोस्टर्नल रिब्स भी बोलते हैं, वर्टिब्रोस्टर्नल, वर्टिब्रोस्टर्नल मतलब पीछे वर्टिब्रल कॉलम से आगे स्टर्नम से। इनको बेटा हम वर्टिब्रोकॉन्ड्रल भी बोलते हैं, वर्टिब्रो कॉन्ड्रल मतलब पीछे वर्टिब्री से आपकी कशेरुकी से आगे उरोस्थि उपास्थि की मदद से, कॉन्ड्रो मतलब उपास्थि, उपास्थि की मदद से सातवीं पसली से। और इनको बेटा हम केवल वर्टिब्रल रिब्स बोलते हैं, वर्टिब्रल, क्योंकि ये केवल और केवल पीछे वर्टिब्रल कॉलम यानी कि कशेरुकी से जुड़ी होती है, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपके NEET में क्वेश्चन आ चुका है तो आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो आ जाओ, तो इसमें बारह जोड़ी होती हैं जिनमें से सात जोड़ी कैसी हैं, वास्तविक हैं, यही उत्तर आपका बैठता है, ठीक है। वास्तविक पसलियां पृष्ठ भाग में कशेरुक दंड से और अधर भाग में उरोस्थि, उप, उपरोस्थि, उरोस्थि, उरोस्थि के साथ जुड़ी होती हैं, ठीक है। तो इसका उत्तर हो जाएगा आपका पहला। नेक्स्ट है आपका बेटा क्वेश्चन यहाँ पर, एटलस और एक्सिस, एक्सिस, एटलस और एक्सिस के बीच का जोड़ किस प्रकार का होता है बेटा? तो ये आपका रेशी जोड़ तो नहीं होता, साइनोवियल होता है, ठीक है। और एटलस और एक्सिस सैडल जोड़ नहीं होता है, सैडल जोड़ आपके अंगूठे और आ, ये मेटाकार्पल्स, कार्पल्स के बीच में होता है, ठीक है। उपास्थि युक्त जोड़ भी नहीं होता है, उपास्थि युक्त जोड़ बाकी की आपकी जो आ, ये है क्या बाकी की, एक मिनट, एटलस और एक्सिस आपके कशेरुक दंड में, तो ये बेटा आपकी उपास्थि में जोड़ होंगी, ठीक है, ये आपकी उपास्थि युक्त जोड़ होती है, उत्तर हो जाएगा इसका दो, ठीक है। आपके कशेरुक दंड में कशेरुकी के मध्य जो जोड़ होता है बेटा वो उपास्थिल जोड़ होता है या उपास्थि युक्त जोड़ होता है, जो कि थोड़ी बहुत मात्रा में गति की अनुमति देता है। नेक्स्ट, सही विकल्प चुनिए। प्रत्येक पसली एक चपटी पतली अस्थि है, ठीक है, प्रत्येक पसली एक चपटी पतली अस्थि है और सभी अस्थियां पृष्ठ पर वक्षीय कशेरुकी से तथा अधर पर स्टर्नम से जुड़ी होती हैं, गलत, ठीक है। सभी जो होती हैं वो पृष्ठ में तो वक्षीय कशेरुकी से जुड़ी होती हैं, सही है, लेकिन अधर में केवल सात होती हैं जो कि उरोस्थि से जुड़ी होती हैं, बाकी की तीन सातवीं पसली से और आखिरी की दो किसी से भी नहीं जुड़ी होती हैं, ठीक है। सात जोड़ी वर्टिब्रोस्टर्नल, तीन जोड़ी वर्टिब्रोक्रॉन्डल और दो जोड़ी वर्टिब्रल अस्थियां होती है, बिल्कुल सही। सात जोड़ी अभी मैंने आपको बताया था वर्टिब्रोस्टर्नल जो पीछे वर्टिब्रल कॉलम और आगे स्टर्नम से जुड़ी हैं, तीन जोड़ी वर्टिब्रोक्रॉन्डल जो कि पीछे वर्टिब्रल कॉलम और आगे कॉन्ड्रो यानी कि कार्टिलेज की मदद से सातवीं पसली से जुड़ी हैं, और दो जोड़ी वर्टिब्रल जो कि केवल और केवल पीछे वर्टिब्रल यानी कि वक्षीय कशेरुकी से जुड़ी है, बिल्कुल सही है। आठ नौ दस पसलियों के जोड़े प्रत्यक्ष रूप से स्टर्नम से जुड़े होते हैं, नहीं बेटा, आठ नौ दस जो होते हैं वो प्रत्यक्ष रूप से स्टर्नम से नहीं जुड़े हैं, ये आपकी उपास्थि की मदद से सातवीं पसली से जुड़े हैं, ठीक है। ग्यारहवीं और बारहवीं पसलियों का जोड़ा स्टर्नम के से हाइलिन उपास्थि की सहायता से जुड़ा है, किसी से नहीं जुड़ा है, ठीक है। उत्तर हो जाएगा आपका दो, सही विकल्प, ठीक है, दो सही है ना, हाँ ठीक है। नेक्स्ट, स्तंभों का मिलान करके सही विकल्प का चयन करें। आओ बेटा मिलान करें। प्लावी पसलियां ग्यारहवीं बारहवीं होती हैं, दूसरी और सातवीं पसली, दूसरी और सातवीं पसली के बीच स्थित होती है। दूसरी और सातवीं पसली के बीच बेटा होती है आपकी स्कैपुला, ये पीछे वाली है ना, तो सी का हो जाएगा वन, सी का वन, ये रहे दो।
एक्रोमियन प्रोसेस, एक्रोमियन प्रोसेस से बेटा आपका जो पीछे स्कैपुला है वो आपके क्लेविकल से जुड़ा होता है, तो बी का हो जाएगा थ्री, बी का थ्री, आंसर आ गया आपका थ्री। स्कैपुला एक्रोमियन हो गया, ठीक है। ग्लेनॉइड गुहा, ह्यूमरस का शीर्ष ग्लेनॉइड गुहा में जुड़ा होता है, तो डी का हो जाएगा टू, लो। अपलावी पसलियां और उरोस्थि से नहीं जुड़ी होती तो ए का हो जाएगा फोर। तो बेटा यहाँ पर आपका सही उत्तर हो जाएगा तीन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। ये neet 2022 का क्वेश्चन है। दो कथन दिए गए हैं, इनमें से अभिकथन और दूसरा कारण है। ऊपर दिए गए कथनों के प्रकाश में निम्न विकल्पों से उचित उत्तर का चयन करें, ठीक है। अभिकथन है, अस्थि सुषिरता निम्न अस्थि द्रव्यमान एवं अधिक टूटने के अवसर द्वारा अभिलक्षित होती है। बिल्कुल सही बात है। अस्थि सुषिरता में जो बोन डेंसिटी होती है बेटा वो कम हो जाती है, ठीक है, क्योंकि कैल्शियम निकल गया उसमें से, और जिसकी वजह से उसकी टूटने की जो मतलब संभावनाएं होती हैं वो बढ़ जाती हैं, ठीक है, बिल्कुल सही है, दिस इज ट्रू. अस्थि सुषिरता का सामान्य कारण एस्ट्रोजन स्तर का बढ़ना होता है। नहीं बेटा, एस्ट्रोजन स्तर का घटना होता है। neet 2022 का क्वेश्चन है। तो आपका अभिकथन तो सही है लेकिन कारण गलत है। दो तो दोनों ए और आर सही है लेकिन आर ए की सही व्याख्या बिल्कुल सही नहीं है। ए सही है लेकिन आर गलत है, बिल्कुल सही बात है, ठीक है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा बेटा आपका दूसरा। क्लियर है? चलिए अब कुछ एडिशनल क्वेश्चंस इस चैप्टर से। मानव की श्रोणी मेखला बनी होती है बेटा, अंश मेखला दो अस्थियों से बनी होती है या दो जोड़ी अस्थियों से बनी होती है कि एक जोड़ी इधर एक जोड़ी इधर, तो क्लेविकल और स्कैपुला। जबकि श्रोणी मेखला बेटा जो आपके हिप बोन में होती है बेटा, ये आपकी श्रोणी अस्थि जिसको हम कॉक्सल अस्थि बोलते हैं उससे बनी होती है, और कॉक्सल अस्थि तीन अस्थियों के फ्यूजन से बनती है, इलियम इस्चियम प्यूबिस, ठीक है। तो इलियम इस्चियम प्यूबिस, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका एक। कोराकॉइड नहीं होता है, स्कैपुला क्लेविकल कोराकॉइड नहीं है, इलियम कोराकॉइड स्कैपुला ये नहीं है, ठीक है। उत्तर हो गया आपका एक। नेक्स्ट, मनुष्य का वक्षीय पिंजरा बना होता है। Okay, rib cage, rib cage की बात हो रही है, ठीक है, या यूं को बोल लो थोरेसिक केज, ठीक है। तो इसके बारे में बेटा हमने आपका जो श्वसन वाला अध्याय था उसमें पढ़ा था कि जो आपका वक्षीय पिंजरा होता है वो किसका बना होता है, थोरेसिक केज। ये अग्रभाग में आपके क्लेविकल से, पश्च भाग में आपके डायाफ्राम से, अधर भाग में आपका उरोस्थि और पसलियां, पृष्ठ भाग में आपका कशेरु, वक्षीय कशेरुकी और पसलियां, जबकि पार्श्व भाग में केवल और केवल पसलियां, है ना। मैं लिख सकती हूँ यहाँ पे, ये अग्रभाग में यहाँ पर क्या होता है बेटा आपका क्लेविकल, जिसको हम कॉलर अस्थि बोलते हैं, ठीक है। पश्च भाग में यानी नीचे की तरफ हो गया आपका डायाफ्राम, ठीक है। फिर आपका अधर भाग में बेटा ये बना होता है उरोस्थि और पसलियों से, उरोस्थि और पसलियां, ठीक है। पृष्ठ भाग में बेटा ये बना होता है आपके वक्षीय कशेरुकी और पसलियों से, और पार्श्व भाग में बेटा बना होता है ये आपकी, पार्श्व मतलब साइड में है ना, केवल और केवल पसलियों से। तो ये इसकी चारों साइड की बाउंड्रीज हो गई। तो पसलियां, कशेरुक दंड तथा तनुपट, नहीं तनुपट, कशेरुक दंड, तनुपट एवं स्टर्नम, उरोस्थि हो गया ना, ठीक है। पसलियां, कशेरुक दंड और स्टर्नम, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका चार। स्टर्नम ही बेटा उरोस्थि है, ठीक है, आगे जो ब्रेस्ट बोन जिसको हम बोल देते हैं, ये है, ये है आपकी उरोस्थि, तो सही उत्तर हो जाएगा आपका चार। आगे बढ़ते हैं, पाइवट संधि पाई जाती है। तो पाइवट संधि बेटा ये एक तरीके की साइनोवियल संधि है, कूल्हे तथा कंधे की संधि के बीच में नहीं, ये बेटा आपकी गर्दन में पाई जाती है। तो एटलस जो कि आपकी पहली कशेरुकी है और उसके और ओडोंटेड ओडोंटॉइड प्रवर्त के बीच में पाई जाती है, बिल्कुल सही बात है। स्टर्नम क्लेविकल के बीच में नहीं पाई जाती, टेम्पोरल मैंडिबल के बीच में नहीं पाई जाती। उत्तर हो जाएगा आपका दो। नेक्स्ट, कंकाल के संबंध में संधि का प्रकार एवं उसके उदाहरण के संबंध में सत्य विकल्प का चयन करिए, ठीक है। उपास्थि युक्त जोड़ फ्रंटल और पेराइटल के बीच में नहीं होता है, फ्रंटल और पेराइटल के बीच में अपना तंतु में जोड़ होता है, ठीक है। धुराग्र यानी कि पाइवट जो जोड़ जो होता है आपका वो तीसरे और चौथे ग्रीवा कशेरुकी के बीच में नहीं होता है। तीसरे और चौथे ग्रीवा कशेरुकी, कोई भी कशेरुकी है बेटा उसके बीच में आपका उपास्थिल जोड़ पाया जाएगा, ठीक है। कब्जा संधि ह्यूमरस और अंश मेखला के बीच नहीं बेटा, यहाँ पे ये आपका कंदुक खलिका संधि पाई जाती है। विसर्पी संधि ये है ना, जिसकी चलते आपकी कलाई घूम रही है, ये कार्पल्स के मध्य पाई जाती है, बिल्कुल सही है, उत्तर हो जाएगा आपका चार, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं यहाँ पे, फिल इन द ब्लैंक से। चलिए, प्रत्येक श्रोणी मेखला अर्धांश में, अर्धांश मतलब आधे अंश में डैश तथा डैश अस्थियां, अच्छा उससे अर्धांश में कौन कौन सी अस्थियां उपस्थित होती हैं? तो श्रोणी मेखला में बेटा आपकी इलियम हो गई, इस्चियम हो गई और प्यूबिस हो गई। इलियम, इस्चियम और प्यूबिस होती है, ठीक है। तीसरा भी होता है यहाँ पर प्यूबिस, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। डैश शरीर तरल में निम्न कैल्शियम की मात्रा के कारण होने वाला रोग है जिसमें पेशियां तीव्र स्पाज्म की स्थिति में आ जाती हैं। ये हो गया बेटा आपका टिटैनी, ठीक है, जिसमें मस्कुलर स्पाज्म होता है। प्रत्येक विशुद्ध कंकाली पेशी अनेक फेसिकल्स की बनी होती है, किसका इसको हम बोलते हैं फेसिकल्स, है ना, फेसिकल्स की बनी होती है तथा डैश नामक कोलेजन युक्त संयोजी ऊतक से ढकी होती है, फेशिया नामक कोलेजन युक्त, ठीक है। चलिए अब जरा देख लेते हैं इनके हिसाब से। तो ऑप्शंस में पहला है तीसरे में पेशी डिस्ट्रॉफी, नहीं बेटा तीसरा आपका टिटैनी है, गलत हो गया। चौथा फेशिया, पांचवा फेसिकल, गलत।
चौथा फेसिकल, पांचवा फेशिया, ठीक है। नेक्स्ट, पहला क्लेविकल नहीं है बेटा, श्रोणी मेखला की बात हो रही है ना, अंश मेखला क्लेविकल का बना होता है। दूसरा स्केपुला नहीं, तीसरा टिटैनी ठीक है, पहला इलियम इस्चियम बिल्कुल ठीक है, चौथा फेसिकल्स और पांचवा फेशिया बिल्कुल सही है, चौथा माइस्थीनिया, तीसरा माइस्थीनिया ग्रेविस नहीं है, फेसिकल्स ये फेशिया सही है। तो इसके हिसाब से बेटा आपका सही उत्तर हो जाएगा तीन, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, स्तंभ एक और दो को चलो सुमेलित करो, आओ भैया सुमेलित करें इन्हें भी, आ जाओ। तो पसलियां कितनी होती है बेटा हमारे पास, बारह जोड़ी होती है यानी कि चौबीस, तो ई का हो जाएगा फोर, ई का फोर, ये दोनों गलत हो गए। चलिए चेहरे पे कितनी अस्थियां होती हैं बेटा आपकी, चौदह अस्थियां होती हैं, तो सी का हो जाएगा थ्री, सी का थ्री, दोनों सही है, ठीक है। फिर बेटा आपके पश्च कंकाल है, ये पश्चपाद है एक्चुअली, पश्चपाद में या पश्च कंकाल में कितनी होती है बेटा आपकी, तीस अस्थियां होती हैं एक पैर में, तो डी का हो जाएगा फाइव। लो भैया सब में ही सेम चल रहा है। कपाल और करोटी, तो करोटी है बेटा कपाल और आन्नी, आन्नी आपकी फेस की अस्थियां हो गई, ठीक है। कपाल में आपकी आठ अस्थियां हो गई, इसके अलावा बेटा चौदह और आठ कितना होता है, चौदह और आठ हो गया आपका चौदह और आठ बाईस, प्लस आपकी कर्ण अस्थियां हो गई छह, तो बाईस और छह कितनी होगी अट्ठाईस, और एक होती है आपकी इकलौती हायोइड उनतीस, है ना। तो करोटी में आ जाएंगी बेटा उनतीस और कपाल में आ जाएंगी आठ, ठीक है। तो बी का हो जाएगा वन, बी का वन, ये लो बेटा, ए का टू, आंसर हो गया आपका इसका सेकंड, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन, सही एवं गलत कथनों को पहचानिए। आओ भैया कथन पहचाने। मानव कंकाल में दो सौ छह अस्थियां होती हैं एक वयस्क में, बिल्कुल सही बात है, तो ए अपना सही है। उरोस्थि शरीर के पृष्ठ भाग में स्थित होती है, नहीं बेटा उरोस्थि अधर भाग में स्थित होती है, कशेरुकी पृष्ठ भाग में स्थित होती है, गलत। मनुष्य में बारह जोड़ी पसलियां होती हैं, बिल्कुल सही बात है। सभी स्तनियों में, स्तनधारियों में कुछ को छोड़कर आठ ग्रीवा कशेरुक होते हैं, नहीं बेटा सभी में कुछ को छोड़कर सात होते हैं, कुछ हैं जिस ऐसे हैं जिसमें आठ होती हैं। पसलियां द्विशाखी होती हैं, बिल्कुल सही बात है, ठीक है। तो आपका सही कौन सा है, ए बी और ई, ए बी ई, ये लो भैया ये सही है, सी और डी गलत है। लो उत्तर हो गया आपका तीन। चलिए आगे बढ़ते हैं, हायोइड अस्थि के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? तो बेटा हायोइड अस्थि मैंने बताया इकलौती ऐसी अस्थि है जो कि किसी दूसरी अस्थि के साथ नहीं जुड़ती है, ठीक है। ये आपकी जीवा की पेशियों के साथ जुड़ती है, ठीक है। तो हायोइड अस्थि के संदर्भ में कौन सा कथन गलत है? आपको गलत कथन का चयन करना है ना। यह संख्या में केवल एक होती है, बिल्कुल सही बात है। यू आकृति की अस्थि होती है, बिल्कुल सही बात है। मुख गुहा के ऊपर स्थित होती है, नहीं बेटा ये मुख गुहा के आ, निचले भाग में या अधर पर, स्थित होती है, ठीक है, बेस बनाती है, ठीक है। शरीर के किसी भी दूसरी अस्थि के साथ नहीं जुड़ी होती है, बिल्कुल सही बात है, तो इसका गलत हो जाएगा आपका तीसरा। आखिरी क्वेश्चन है बेटा आज के लिए, आखिरी है ना शायद से ये, नहीं अच्छा और भी है, रुक जाओ रुक जाओ। चलिए, निम्न में से कौन सी प्रकार की संधियां गमन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती हैं? कौन सी? साइनोवियल, रेशी, तो बेटा रेशी तो गमन में कोई भूमिका नहीं निभाती, फिक्स होती हैं, ठीक है, आपके सर को चलना भी नहीं है, ठीक है। उपास्थि युक्त जोड़, ये गमन में भूमिका निभाती है, थोड़ा सा झुकने में भूमिका भूमिका निभाते हैं, ठीक है। साइनोवियल संधि बेटा ऐसी है जो कि आपको चलने फिरने में मदद करती है, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका एक। नेक्स्ट, असत्य कथन का चुनाव करो, गलत क्या है इसमें? ब्रेन बॉक्स आठ अस्थियों से बना होता है, बिल्कुल सही बात है। फ्रंटल हो गया एक, दो हो गई आपकी पेराइटल, दो हो गई आपकी टेम्पोरल, पांच, एक हो गई आपकी ऑक्सीपिटल, छह, एक एथमॉइड और एक स्फिनॉइड, है ना, तो आठ अस्थियों से बना होता है, बिल्कुल सही बात है। फ्रंटल अस्थि कपाल में एकल होती है, बिल्कुल सही बात है, फ्रंटल एक इकलौती होती है। मुख गुहा के आधार पर यू आकार की एकल अस्थि क्वाड्रेट है, नहीं बेटा, यू आकार की एकल अस्थि हायोइड है, हायोइड, ठीक है, और हायोइड अस्थि कपाल का भाग है, बिल्कुल है, ठीक है, तो इसमें गलत क्या हो गया आपका तीसरा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि आखिरी है, गलत जोड़े को पहचानिए, इसमें गलत जोड़ा कौन सा है? फीमर और रेडियस अनुबंधित कंकाल, अनुबंधित मतलब आपके उपांगीय कंकाल जो कि आपके हाथ या पैर में हो सकता है, ठीक है, अनुबंधी कंकाल मतलब आपका उपांगीय कंकाल। तो फीमर और रेडियस, फीमर आपके पैर में पश्चपाद में, और रेडियस ये आपके अंगूठे की तरफ जो लंबी अस्थि है, ठीक है, तो ये आपके अनुबंधित कंकाल का भाग है, बिल्कुल सही है, गलत को पहचानना है। स्टेपीज और इनकस, मैलियस, इनकस और स्टेपीज आपकी कर्ण अस्थियां हैं, सही है। करोटी और स्टर्नम अक्षीय कंकाल में आता है, सेंटर में करोटी और स्टर्नम भी बीच में आता है, सही है। क्लेविकल और स्केपुला श्रोणी मेखला बनाते हैं, नहीं बेटा, क्लेविकल और स्केपुला जो है ये आपका अंश मेखला बनाते हैं, ठीक है, अंश मेखला यानी कि आपका पेक्टोरल गर्डल, तो ये गलत है, तो आपका गलत जोड़ा हो गया आपका चौथा, ठीक है। तो ये क्वेश्चंस थे बेटा आपके चैप्टर से गमन एवं संचलन। बहुत ज़्यादा यहाँ से क्वेश्चन नहीं आते हैं, फिर भी मैंने कुछ एडिशनल क्वेश्चन प्रैक्टिस करा दिए हैं, जस्ट एक बार रीड कर लो, ठीक है। इजी चैप्टर है और प्रैक्टिस करो ज़्यादा से ज़्यादा question. Bye bye, take care.